नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए इस वीडियो में हम एक समस्या का समाधान सीखें। हमने ये देखा कि अगर हमारे पास कोई एक अपरिमेय संख्या है जो कि इस तरीके से दी गई है, वर्गमूल चिन्ह के अंदर दी गई है, और वो अपरिमेय संख्या जो है वो मान लीजिए रूट दो है। तो आपने ये सीखा कि अगर हम रूट दो को एक प्लस एक का योगफल लिख दें और फिर इस एक और एक को पूर्ण वर्ग के रूप में लिख दें तो फिर हम यहाँ पे ये कह सकते हैं कि रूट दो एक समकोण त्रिभुज का कर्ण भुजा हो जाएगी, जिसकी बाकी दोनों भुजाएँ हमारे पास इस प्रकार से है। अब ये समस्या तो हल हो गई, परंतु यहाँ पे एक समस्या है जो कि हल नहीं हुई। वो समस्या ये है कि अगर हमारे पास यहाँ पे दी गई संख्या दशमलव में हो तो हम कैसे इसको अपनी संख्या रेखा पर अंकित करेंगे, इसको निरूपित करने का क्या तरीका होगा? क्योंकि अगर आप यहाँ पे ये जो चरण था उसका प्रयोग करेंगे तो आपके पास आठ दशमलव तीन और एक आ जाएगा, और उसके बाद आठ दशमलव तीन के वर्गमूल का पूर्ण वर्ग लेकर के फिर इस तरह से करना एक बहुत ही जटिल कार्य हो जाएगा। तो आशय ये है कि यहाँ पे जो क्रिया यहाँ मैंने आपको बताई, ये क्रिया ऐसी संख्याओं पर हम नहीं इस्तेमाल कर पाएँगे जो कि पूर्ण, या फिर मैं कह लूँ कि पूर्ण संख्याएँ नहीं है, पूर्ण नहीं है, मतलब कुछ आपको दशमलव में मिल रहा है, कुछ भाग उनका पूर्ण नहीं है। तो ऐसी स्थिति में हमारे लिए क्या जरूरी है कि हमें कोई और क्रिया पता हो जिससे हम ये माप निकाल पाए।
और या फिर मैं कह लूँ कि कोई हमें एक ऐसी क्रिया पता हो जो कि हर प्रश्न में हम लगा पाए, चाहे वो उसमें दशमलव हो या ना हो। तो इसी उद्देश्य के साथ आइए हम एक बीजगणितीय अभिव्यक्ति पर ध्यान दें यहाँ पे, और उस बीजगणितीय अभिव्यक्ति में हम ये देखेंगे कि क्या हम ये रूट एक्स किसी तरह से किसी बीजगणितीय अभिव्यक्ति से निकाल सकते हैं। तो जैसा जैसा मैं आपको बताऊँ, आप भी अपनी अभ्यास पुस्तिका में वो चरण करते चले। तो सबसे पहले आप ऐसा करिए कि x प्लस वन बटे दो का पूर्ण वर्ग निकालिए और x माइनस वन बटे दो का पूर्ण वर्ग निकालिए। तो यदि आप मेरी बात को समझ पा रहे हैं तो प्रश्न ये है कि x प्लस वन का पूर्ण वर्ग बटे चार और x माइनस वन का पूर्ण वर्ग बटे चार आपको यहाँ पे निकालना है। और इसको हल करने के लिए जो आपको सर्वसमिका प्रयोग करनी होगी वो ये होगी। तो हम पहली सर्वसमिका का प्रयोग करके यहाँ पे लिख सकते हैं कि x प्लस वन का पूर्ण वर्ग हो जाएगा x square plus one plus two x और यहाँ पे हर में हमारे पास चार ही रहेगा। अगर हम इस पद की बात करें तो हमारे पास अंश में आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस एक माइनस दो एक्स और हर में फिर से हमारे पास चार ही रहेगा। अब देखिए यहाँ पे मैं आपसे एक और बात चाह रही हूँ कि आप इन दोनों पदों के बीच का एक बार शेषफल निकाल लीजिए। तो शेषफल इस प्रकार होगा और अगर आप यहाँ पे शेषफल निकालेंगे तो देखिए आपको क्या मिलेगा। आपके पास एक बटा चार दोनों में उभयनिष्ठ है। पहले अगर पद के हम सारे पद अलग अलग लिखें और दूसरे पद के पदों के आगे हमारे पास माइनस चिन्ह भी यहाँ पर है, तो कुछ इस तरह की बात हो जाएगी। और जिसको सरल रूप में लिखने में हमें मिलेगा एक बटा चार x square plus one plus two x minus x square minus एक प्लस टू एक्स। और यहाँ पे देखिए x square x square cancel, plus one और माइनस वन कैंसिल, जिसकी वजह से हमें एक बटा चार और चार एक्स मिलेगा, जो कि हमारे पास एक्स हो जाएगा। अब देखिए हमें रूट एक्स चाहिए था, इसका क्या आशय हुआ कि अगर हम यहाँ पे रूट चाह रहे हैं तो हमें यहाँ पे रूट लगाना पड़ेगा। मतलब अगर हम ये इस पूरे ही अभिव्यक्ति में इस तरह से वर्गमूल का चिन्ह लगा दें तो ये जो उत्तर हमारे पास है ये रूट एक्स आ जाएगा। तो कहने का आशय ये है कि आप अगर इस अभिव्यक्ति को देखें तो ये एकदम सार्थक अभिव्यक्ति है कि रूट एक्स का पूर्ण वर्ग जो है वो x प्लस वन के पूर्ण वर्ग और x माइनस वन के पूर्ण वर्ग बटे दो के जो भी हमें उत्तर मिलेगा उसके बराबर है।
अब इसका प्रयोग हम किसी संख्या को संख्या रेखा पे निरूपित करने के लिए कैसे प्रयोग करेंगे, उस उत्तर की ओर भी ध्यान देते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि x प्लस वन बटे दो का पूर्ण वर्ग हम लिख सकते हैं x माइनस वन बटे दो का पूर्ण वर्ग और रूट x के पूर्ण वर्ग के बराबर। और जो कि हमें ये बताता है कि अगर हम एक समकोण त्रिभुज की कर्ण रेखा ये मान लें तो हमारे पास लंब और आधार रेखा ये हो जाएँगी। ठीक है, तो अब हमें क्या चाहिए था? हमें यही चाहिए था कि हम किसी प्रकार से ये जो मान है रूट एक्स, इसकी असल में जो ज्यामितीय रूप में हमें लंबाई है वो अपने आप कहीं पे मिल जाए, क्योंकि इसको हम अपनी पटरी और पेंसिल के प्रयोग से तो नहीं बना पाएँगे। तो अब हमें क्या करना है, देखिए आपको x पता है, आप x माइनस एक बटे दो का आधार बनाइए, x प्लस एक बटे दो का कर्ण बनाइए और ऐसे समकोण त्रिभुज की जो ये लंब है वो आपको मांगी गई लंबाई दे देगी। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि सबसे पहले हमने एक ए बी रेखा खींच ली और मैं कहूँ ए बी रेखा खंड खींच लिया जो कि x मात्रक का है। इसके पश्चात आप दूसरा चरण ये करेंगे कि आप BC एक मात्रक इसके आगे खींच लेंगे। अभी हमारा उद्देश्य क्या है, x प्लस एक बटे दो पाना, x माइनस एक बटे दो पाना। अब देखिए आपको x बटे एक, x प्लस एक बटे दो के लिए क्या करना होगा कि इस पूरी रेखा AC जिसकी लंबाई x प्लस एक थी उसका मध्य बिंदु आप पा लेंगे, तो मध्य बिंदु से C तक की दूरी आपको कितनी मिल जाएगी, x प्लस एक बटे दो। और ये यहाँ पे दर्शाया गया है कि कैसे हमें x प्लस एक बटे दो मिल जाएगा। अगर आप असल में अपना प्रकार प्रयोग कर रहे हैं तो पहले बिंदु A पे आकर के प्रकार की धातु नोक को रखते हुए पेंसिल से एक चाप ऊपर और नीचे बनाएँ, फिर अपने प्रकार की धातु नोक को C बिंदु पर रखते हुए पहले की चाप को काटते हुए एक चाप ऊपर और नीचे बनाएँ, फिर इन दोनों ही बिंदुओं को आपस में आप अगर जोड़ देंगे तो जिस बिंदु पे ये रेखा प्रतिच्छेद करेगी AC को, उस बिंदु से C तक की दूरी आपको x प्लस एक बटे दो मिल जाएगी। अब आपको क्या चाहिए, आपका एक लक्ष्य पूरा हो गया है आधार वाला कि आपको x प्लस एक बटे दो मिल गया। अब दूसरा लक्ष्य क्या है कि x माइनस एक बटे दो आपको चाहिए, तो x माइनस एक बटे दो आप देख सकते हैं कि वो ये दूरी होगी। कैसे, देखिए आपके पास जो पूरी दूरी थी वो थी OC यानी कि x प्लस एक बटे दो, और उसमें से आपने BC माइनस कर दिया यानी कि एक, एक को हम लिख सकते हैं दो बटे दो, तो ये क्या हो गया x बटे दो प्लस एक बटे दो माइनस दो बटे दो, जो कि हो गया x बटे दो माइनस एक बटे दो, जो कि हो गया x माइनस एक बटे दो। तो इस प्रकार से हमने देखा कि जो ये OB दूरी है वो x माइनस एक बटे दो मिल जाएगी।
अब x माइनस एक बटे दो दूरी आपको आधार में चाहिए थी तो वो आपको आधार में मिल चुकी है। परंतु x प्लस एक बटे दो दूरी आपको कहाँ चाहिए थी? कर्ण रेखा पे चाहिए थी। तो कर्ण रेखा पे चाहने के लिए हमने क्या किया कि अपनी प्रकार की धातु नोक को ओ बिंदु पे रखते हुए और त्रिज्या को ओसी मानते हुए एक इस तरह से हमने वृत्त बना लिया। और हम जानते हैं कि वृत्त की त्रिज्या हर बिंदु पे ही समान रहती है, इसलिए कोई भी बिंदु पे आप अगर त्रिज्या नापेंगे तो आपको x प्लस एक बटे दो ही मिलेगी। तो इस प्रकार से हमने एक यहाँ पर वृत्त बना लिया। अब वृत्त बनाने के बाद हम क्या करेंगे? वृत्त बनाने के बाद हम ये करेंगे कि जो अर्धवृत्त है ऊपर की ओर, उसको थोड़ा ज़्यादा ध्यान देंगे। और फिर जो बी बिंदु है, जहाँ पे x माइनस एक बटे दो वाला आधार हमें मिल रहा है, उस बिंदु से हम एक यहाँ पे समकोण त्रिभुज इस तरह से पूरा कर लेंगे। उसको करने में कुछ ज़्यादा कार्य नहीं है, आपके पास ओ बिंदु था, बी बिंदु था, बी बिंदु से सीधे एक समकोण बनाती हुई रेखा ऊपर की ओर खींचे और वो रेखा जहाँ पे प्रतिच्छेद करेगी इस अर्धवृत्त को, वो अपने आप ही एक समकोण त्रिभुज इस तरह से बनके आ जाएगा। और इस समकोण त्रिभुज की अगर हम रेखाओं की बात करें तो ये रेखा जो है, जो कि यहाँ पे लंब है, वो हमें रूट एक्स मान दे देगी, जो कि हमारे प्रश्न का असल बात थी। तो रूट एक्स आपको मिल गया इस समकोण त्रिभुज के लंब से, जो कि रूट एक्स होगा। रूट एक्स पाने के लिए हमने जो भी ज्यामितीय रूप में यहाँ पे चरण प्रयोग किए, वो मैंने आपको यहाँ पे दर्शा दिए हैं। इसी क्रिया को बेहतर समझने के लिए आइए एक उदाहरण को ले लें। तो उदाहरण में हमें कहा गया है कि रूट नौ दशमलव तीन को संख्या रेखा पर निरूपित कीजिए। तो सबसे पहले आप एक रेखा बना लीजिए और इस रेखा की लंबाई आप कितनी लेंगे? इस रेखा की लंबाई हम ले लेंगे नौ दशमलव तीन मात्रक। अगर आप सेंटीमीटर में चल रही हैं तो इसको सेंटीमीटर ले लें। इसके पश्चात अगला चरण ये है कि जो भी इसकी ये बिंदु थी, इससे एक सेंटीमीटर दूरी आप और खींच लें, जो कि कुछ इस तरीके का दिखेगा। आइए एक बार यहाँ पे नामांकन भी कर लें। तो ये हो गया ए, बी और सी, और ये जो दूरी बी सी है इसकी लंबाई है एक सेंटीमीटर। इतना करने के बाद आपको इस रेखा ए सी का मध्य बिंदु पाना था, उसको पाने के लिए आप ए बिंदु पे आइए, अपने प्रकार की त्रिज्या को आधे से ज़्यादा पे रखते हुए एक त्रिज्या ऊपर और एक चाप नीचे लगाइए। इसी प्रकार से बिंदु सी पे जाकर के एक त्रिज्या से चाप ऊपर और उसी त्रिज्या से एक चाप नीचे लगाइए और फिर इन दोनों ही प्रतिच्छेद बिंदुओं को जोड़ दीजिए। तो जब आप ये प्रतिच्छेद बिंदुओं को जोड़ देंगे तो आपको कुछ इस प्रकार की रेखा मिलेगी। अब आपको ये जो बिंदु मिल गया यहाँ पे, ये बिंदु O और C की दूरी कितनी हो गई आपके पास? जैसे कि हम x प्लस एक बटे दो की बात कर रहे थे तो वो दूरी आपको मिल चुकी है। अब आप क्या करेंगे कि O को वृत्त का केंद्र मानते हुए एक वृत्त बनाइए जिसकी त्रिज्या ओ सी या ओ ए के बराबर हो। तो जब आपके पास ये वृत्त बन के तैयार हो जाएगा तो कुछ इस तरीके की स्थिति आएगी।
अब हम बी बिंदु से एक समकोण बनाती हुई रेखा खींचेंगे जो कि इस वृत्त को कहीं पे स्पर्श करे और उस बिंदु से जहाँ पे स्पर्श कर रही है इस वृत्त को एक हम कर्ण रेखा खींचेंगे जो कि ओ बिंदु पर स्पर्श करे। अब आप एक समकोण त्रिभुज देख सकते हैं इस प्रकार से और इस समकोण त्रिभुज की जो लंब रेखा है, कहने का आशय है रेखा बी डी, इसका मान हो जाएगा रूट तीन नौ दशमलव तीन मात्रक, क्योंकि यहाँ सेंटीमीटर लिया है तो ये सेंटीमीटर हो जाएगा जो कि हमें चाहिए था। तो इस प्रकार से चरण पर चरण अगर हम कोई क्रिया करते रहेंगे तो आपको जो संख्या दी गई है एक अपरिमेय संख्या, वो हम यहाँ पे इस तरह से पा सकते हैं।